Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। अभी बज रहे हैं सुबह के ग्यारह और अभी हम लोग कर रहे हैं नाश्ता। और आज का वीडियो आप लोग पूरा ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है और बहुत ही अच्छा है, तो आप लोगों को काफ़ी पसंद आएगा। और इसके बाद भी आप लोगों को वीडियो अच्छे लगेंगे क्योंकि अब कुछ नया नया सा मेरी वीडियो में लगेगा आप लोगों को। और बस यहाँ और प्लीज़ चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा, बिल्कुल फ्री है। और उसके बाद अपने फैमिली दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और और वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा। तो अभी हम लोग कर रहे हैं नाश्ता और सुबह के बज रहे हैं ग्यारह। तो नाश्ता मतलब आज बाहर से मंगवाया है क्योंकि आज ऐसा था कि आ, मतलब गैस का थोड़ा इशू हो गया था, इसी वजह से हमने नाश्ता बाहर से मंगवाया है। लेकिन क्या हुआ, मैंने आप लोगों से एक बार बताया था, पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो जाती है जब भी हर महीने ना आ, या तो रेगुलेटर नहीं फंसता है या फिर बहुत लीक होती है, जबकि चेक करके भी लेते हैं। तो बहुत ज़्यादा परेशानी हो गई हम लोगों को। और हम लोग बहुत आ, मतलब वेट कर रहे थे जो आ, सिलेंडर देने वाले आते हैं हॉकर्स, आ, उनका इंतज़ार कर रहे हैं कि वो आएंगे। अभी मैंने फ़ोन कर दिया है तो वो आ ही रहे हैं, तो वो ठीक करेंगे और नहीं होगा तो हमको जाना पड़ेगा। तो और आज ना फिर उसके बाद बहुत ज़्यादा टाइम हो रहा था और भूख भी बहुत ज़्यादा लग रही थी, तो ग्यारह साढ़े ग्यारह ऐसे लगभग हो गए थे धीरे धीरे करके बैठे बैठे। तो फिर मेरे हस्बैंड ने समोसा ही ला के दिए, आलू बंडी समोसे। आज हमने बाहर से ही नाश्ता मंगवाया क्योंकि कार्तिक को बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी। और आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं भी खा रही हूँ, तो देखिए मैंने अभी कोई फास्ट वगैरह नहीं रखा है क्योंकि हमें पूजा करना है गैस से, मतलब गैस चूल्हा वहाँ पर हमने फास्ट मतलब अभी रखा हुआ है, तो उसकी हम पूजा करेंगे ताकि हम खाना बना सकें। एक मतलब जब kitchen की पूजा होती है, घर की पूजा होती है, तो वो एक अलग पूजा होती है क्योंकि उनमें उसमें पंडित जी को बुलाया जाता है, फास्ट रखा जाता है, बहुत अच्छे से उसको विधि विधान से पूजा की जाती है। तो फ़िलहाल इतना आइडिया मुझे अभी नहीं है, तो मैंने बस अभी सिंपल सा ही, बहुत सिंपल सा नॉर्मल सा मैं कर रही हूँ क्योंकि वो पूजा करने का एक अलग ही महत्व होता है। और अभी मेरा घर एकदम अनकम्प्लीट है, आप लोग तो जानते ही हैं, ना ही खिड़की है ना दरवाज़ा है, बस हम लोग थोड़ा सा काम चलाने के लिए ज़रूरत के लिए हम छोटा सा जो अपने हिसाब से हमसे बन पा रहा है वो हम कर रहे हैं। क्योंकि अब बारिश का टाइम आ गया है ना तो फिर वहाँ पे बहुत दिक्कत होने वाली है हम लोगों को। तो इसीलिए हमने बहुत सिंपल सा जो भी किया है तो आपको पसंद आएगा। तो देखिए यहाँ पर अभी हम लोग पूजा कर रहे हैं। आ, इतनी बड़ी तो नहीं है बस छोटी सी पूजा ही है। और जब भी हम कुछ भी न्यू काम करते हैं कुछ भी नया आ, कुछ भी करते हैं ना तो थोड़ा बहुत हमें इस तरीके का काम कर लेना चाहिए अच्छा रहता है। क्योंकि अब पहली बार हम इधर पे बनाएँगे और अभी तो ऐसा ही वहाँ पर रह रहे थे लेकिन ये है कि शुभ काम करने से पहले ये काम करना बहुत ज़रूरी है। तो बस मेरे हस्बैंड यहाँ पूजा कर रहे हैं। और क्योंकि है ना, मैंने बताया था, पता है कितने बज गए हैं शाम के चार। शाम के चार बज गए हैं क्योंकि कुछ नहीं हुआ, ठीक भी नहीं हुआ, फिर आखिरकार हम लोगों को ही एजेंसी जाना पड़ा। एजेंसी जाने के बाद वहाँ रेगुलेटर बदलवाया, सटक बदलवाई, सारा कुछ लीक हो रहा था। तो फिर हम लोगों ने सारा न्यू ख़रीदा, बहुत टाइम लग गया दो दो बार आना जाना पड़ गया हम लोगों को। तो कुछ चीज़ भूल गए थे, फिर दोबारा मेरे हस्बैंड घर आए, फिर गए। तो इसी इसी चक्कर में और होकर्स का वेट करते करते हम लोगों को एक बज गया था तो फिर हम लोग खुद ही गए। तो बहुत ज़्यादा टाइम लग गया था और अभी तक हम लोगों ने सिर्फ़ नाश्ते पर ही अटके हुए हैं, इतनी तेज़ वाली भूख भी लग रही थी। लेकिन फिर हम लोगों ने जैसे तैसे करके जल्दी जल्दी से सारा काम कंप्लीट किया। अच्छा हुआ था कि मैंने सारा काम ना सुबह सुबह मैंने ये बर्तन वगैरह जमा दिए थे क्योंकि झाड़ू बर्तन भी करना था हाँ झाड़ू पोछा वगैरह। तो वो भी हो गया था, बस हम लोगों को नहाना और खाना पीना हम बाकी रह गया था। तो अभी नहा धो के हम लोग कर रहे हैं पूजा और अभी कुछ बनाया नहीं है क्योंकि जब तक यहाँ पर पूजा नहीं करेंगे तो बनेगा कैसे? तो इसीलिए मीठे के तौर पर लड्डू लेकर आए हैं मेरे हस्बैंड। और यहाँ पर बस छोटी सी जो सिंपल डेली जो पूजा होती है वो कर रहे हैं। अभी ऐसा कुछ नहीं कर रहे हैं, बस आप लोग प्लीज़ जज मत कीजिएगा कि ऐसे मतलब उद्घाटन टाइप का भी नहीं कर रहे हैं क्योंकि इसमें बड़ा खर्चा लग जाता है और थोड़ा सा टाइम चाहिए उसके लिए भी हमें। तो इसीलिए अभी और वैसे भी अभी ना पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, इसीलिए मैं कुछ नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे अभी पूरा कंप्लीट करवाना है। देखते हैं कितना समय, कितना साल लगते हैं। इतने ही बनाने में तो मुझे दस साल लग गए हैं, अब देखते हैं। तो यहाँ पर अभी पूरा कंप्लीट हो जाएगा, तब हम थोड़ा करेंगे कुछ भी। और यहाँ पर कार्तिक ने नारियल फोड़ दिया और नारियल निकल गया ख़राब। और ये दूसरी बार नारियल आया है, पता है, क्योंकि पहले लेके आए थे तो मेरे हस्बैंड छीलते समय उनको ख़राब लगा तो वापस करके आए, दोबारा लेकर आए तो वो भी ख़राब निकला। तो मतलब कुल मिला के <laughs> नारियल हमारे नसीब में नहीं है।
तो इस तरीके का निकल गया, किनारे रख दिया, हवन कर लेंगे हम लोग। मैं उसमें हवन कर लूँगी किसी दिन। तो बस ये ख़राब निकल गया है और जबकि ये पानी वाला, सूखा वाला था पानी जो अभी के आए हुए थे वैसा ही। तो जैसे कि बस सिंपल सा हमारा जो अभी मतलब वहाँ पर प्रॉब्लम के कारण हम लोगों को यहाँ पर एडजस्ट करना पड़ा। और यहाँ पर बस प्रसाद वगैरह मेरे हस्बैंड ने बांट दिए, मैं भी उनको दे दूँगी। हम लोगों ने अभी, हम सब लोगों ने अभी ये लड्डू से ही हम लोगों का मुँह मीठा कर लिया हम लोगों ने। साथ में मैंने यहाँ पर खाना भी चढ़ा दिया है तो मैंने यहाँ आलू बॉयल होने चढ़ा दिए हैं। सिंपल सी आलू की सब्ज़ी बना रही हूँ मैं, बिल्कुल सिंपल सी बिना लहसुन प्याज के। हाँ कुछ भी ज़्यादा यूज़ नहीं करूँगी, रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ आप लोगों से क्योंकि इतनी ज़्यादा जल्दी थी, मैं बता नहीं सकती। <laughs> चार, साढ़े चार बज गए थे, बहुत ज़्यादा लेट हो गए थे। और दिन तो मैं बताना भूल गई, आज गुरुवार था। कल करते करते हम लोग कल करने वाले थे, लेकिन फिर नहीं किए तो आज हम लोगों ने किया। यहाँ मैंने शाम के खाने की भी तैयारी कर दी है तो मैं यहाँ पर छोले भिगोने रख दी हूँ कि मेरे हस्बैंड बोल रहे थे रात में छोले बनाना। तो आलू बॉयल हो गए हैं और यहाँ पर मैं दूसरे साइड हलवा बना रही हूँ थोड़ा सा, क्योंकि अभी थोड़ा सा प्रसाद बांटेंगे। और हलवा ना मैं बिल्कुल वैसा ही सिंपल सा बना रही हूँ जैसे मैंने उस दिन बनाया था। बिल्कुल सिंपल सा शक्कर और घी डाल के सूजी का मैंने हलवा बना रही हूँ। और यहाँ पर जब तक आलू ठंडे हो रहे हैं तो मैंने दूसरी साइड चावल चढ़ा दिए हैं। मैंने इतनी जल्दी जल्दी में, इतनी जल्दी जल्दी में खाना तैयार किया ना कि आधे घंटे में। अभी मतलब बना ही रही हूँ तो थोड़ा सा चावल बस रखा हुआ था रात का और कुछ भी नहीं था, सब्ज़ी रोटी कुछ भी नहीं था। तो चावल रखा हुआ था, वही मैंने फ्राई कर दिया है। तो बस कार्तिक और ये खा लेंगे क्योंकि बहुत भूख लग रही थी तो कह रहे थे कुछ भी दे दो अभी जब तक। बहुत तेज़ भूख लग रही थी और मुझे भी तो लग ही रही थी, लेकिन फिर
हेलो, गुड इवनिंग। और अभी दोपहर का दोपहर के शाम ही हो गई है। न्यू kitchen का जो खाना है वो रेडी हो गया है। मैंने बिल्कुल सिंपल सी आलू की, आलू टमाटर की सब्ज़ी बनाई है और पूरी और थोड़ा सा हलवा। कार्तिक गया है एक और दोस्त को बुलाने अपने। छोटे से बस वो आ जाए फिर मैं खाऊंगी। मैंने अभी इनको दे दिया है।
और देखिए यहाँ पर खाना जो है वो रेडी हो गया। मेरे हस्बैंड ने खा लिए हैं, उनको मैंने दे दिए थी और हम लोग खा रहे हैं। और एक गुड़िया और बच्चों ने बताया होगा कि आज प्रसाद बटा है तो वो हाँ बच्चे इस टाइम पे सो रहे हो, सो रहे थे चार बजे करीब। तो फिर उसके बाद आ, हम ये बुलाकर लेकर आए हैं मेरे हस्बैंड उठा उठा के तो आए। आ, आज भी पाँच कन्याएँ ही मिल गई थी और ये लास्ट में एक और आ गई थी तो फिर उसको भी आ, हमने दे दिए प्रसाद। और आलू की बिल्कुल सिंपल सी आलू की सब्ज़ी बनाई है राई जीरा का छौंक लगा के और एक टमाटर डाल के सिंपल सा रूटीन का थोड़ा थोड़ा सा मसाला डाल के। आ, मैंने रेसिपी में बता रही हूँ कि बस इतना ही मैंने डाला है ना लहसुन प्याज कुछ भी नहीं डाला था आज क्योंकि आज मैंने सोचा चलो ऐसे ही बना लेते हैं और जल्दबाजी भी थी तो चलो वैसे ही बन गया। और यहाँ पर कार्तिक भी आज हलवा पूड़ी खा रहा है। सबको देख के ना ये भी ऐसे ही करता है कि जैसे सब लोग खाते हैं ना तो फिर ये भी बोलता है कि मैं भी खाऊंगा। फिर उसके बाद मैंने कहा एक बार टेस्ट करके देखे कि आलू की सब्ज़ी कैसी बनी है तो कम से कम खा के देखेगा जब भी तो पता चलेगा। तो मैं इसको खिला रही हूँ तो अच्छी लगी तो फिर कह रहा था मम्मी और खाना है। फिर मैंने उसको खिलाया खाना। यहाँ पर खाना पीना खाने के बाद शाम को अभी थोड़ा सा हम लोग ना लेट गए थे दोपहर में खाने, वो सॉरी चार बजे, साढ़े चार बजे के बाद थोड़ा सा मैं लेट गई थी। और अभी मैं छत पर आई हूँ, लगभग साढ़े पाँच बज गए हैं और देखिए बिल्कुल धूप नहीं है और मौसम बहुत अच्छा। इसी टाइम पे ना मौसम बहुत ज़्यादा वैसा हो जाता है, बादल बादल रोज़ डेली, लेकिन पानी गिरता विरता नहीं है, हवा चलती है, आंधी तूफ़ान बहुत ज़्यादा। तो मैं यहाँ पर आई थी और अभी मैं नल का वेट कर रही हूँ क्योंकि नल आएँगे तो पानी वानी भरूँगी। और यहाँ बस अभी आप लोगों को थोड़े से अपने जो पेड़ पौधे हैं वो भी दिखाती हूँ। बहुत ही सिंपल सा आज का मेरा जो रूटीन था वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को पसंद आएगा। ज़्यादा कुछ तो मैंने रेसिपी वगैरह शेयर नहीं कर पाई हूँ। ये है कि मैं छोले की रेसिपी आप लोगों से हाँ शाम तक देखती हूँ, बनाऊँगी तो शेयर करूँगी। और उसके बाद बस आज का वीडियो यहीं पर एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को बहुत पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपने फैमिली दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। और अब आप लोगों को मेरी न्यू किचन का टूर चाहिए किचन टूर तो वो अभी आप लोग कमेंट में बताइएगा कि मैंने किस तरीके से सारा चीज़ एडजस्ट किया है बिल्कुल छोटी सी किचन में। तो चलिए मैं मिलूँगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।